तो hello welcome to the video. देखो ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। आप सभी लोग को मैं ऐसी पांच जॉब बताऊंगा, फाइव जॉब्स जो कि हम सकते हैं। Government Jobs बेसिकली आप जिसमें अप्लाई कर सकते हैं, जिसके लिए एलिजिबल है वेटनरी करने के बाद। तो सबसे पहली जो जॉब है, पांच जॉब्स मैं आपको बताऊंगा और पांचों ही जॉब जो है टॉप लेवल की जॉब है। वन लाख प्लस इसमें सैलरी होती है। तो सबसे पहली जो आपकी जॉब मैं बताने वाला हूँ ये है वेटनरी, वेटनरी असिस्टेंट सर्जन या फिर वेटनरी ऑफिसर की जो जॉब होती है। ये जो जॉब्स होती है ये स्टेट लेवल की जॉब्स होती है और ये जनरली पीएससी के थ्रू, जो स्टेट पीएससी होती है उसके थ्रू जॉब निकाली जाती है और इसमें सिलेक्शन के लिए आपको वो पीएससी क्लियर करना होता है। जनरली, जनरली जो इसकी starting salary होती है वो क्लास वन ऑफिसर के इक्वल होती है। तो ये बहुत ही लुक्रेटिव जॉब ऑप्शन है आपके लिए। इसके लिए आपको वेटनरी करना होगा, पाँच साल का जो कोर्स होता है वो आपको करना होगा। दूसरी जो आपकी जॉब है, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट या फिर मोस्ट कॉमन जो जॉब अगर अपन देखते हैं तो वो है असिस्टेंट प्रोफेसर की जॉब। आप जैसे ही आपका जो डिग्री है वो कर लेते हैं, उसके बाद आप मास्टर डिग्री करते हैं, फिर पीएचडी परस्यू करते हैं, तो उसके बाद आपको जा कर के असिस्टेंट प्रोफेसर, ये भी काफ़ी एक लुक्रेटिव ऑप्शन है और काफ़ी सेफ ऑप्शन है। आपको अगर सैलरी चाहिए वन पॉइंट फाइव, वन लाख के आसपास तो ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन है, बिकॉज इसमें सेफ्टी भी बहुत है और काम करने का तरीका भी बहुत अच्छा होता है, बच्चों को आप पढ़ाते हैं। तो ये एक दूसरी जॉब हो गई असिस्टेंट प्रोफेसर की जॉब। तीसरी जो जॉब हो गई Government जॉब वेटनरी में, वो है आपकी बेसिकली आई बी पी एस में जो वैकेंसी निकलती है, बी एस एफ, ये जो आर्मी वाली जो पोस्ट है आर वी सी में, तो ये जो है remount Veterinary Corps, B S F, I B P S, तो ये जितनी भी जॉब्स है इसका एक अगर अपन एक कंबाइन करके बताएं तो आर्मी वाली जो आर्मी की जो जॉब्स निकलती है वेटनरी में, तो वो भी एक Government जॉब आप बोल सकते हैं। क्लास वन ऑफिसर होते हैं वो, और उनको जो फैसिलिटीज़ मिलती है बहुत ही नेक्स्ट लेवल होती है, बिकॉज उनके अंडर काफ़ी सारे, अ, लोग भी रहते हैं और that is a officer post, तो काफ़ी एक बढ़िया वो भी जॉब होती है। तो तीसरी जॉब मैंने आपको बता दी आर्मी वाली, पहली मैंने आपको बताई वेटनरी असिस्टेंट सर्जन, दूसरी मैंने आपको बताई असिस्टेंट प्रोफेसर, तीसरी मैंने आपको बताई आर्मी की जॉब सारी। चौथी जो जॉब हम बताने वाले हैं आपको, बेसिकली, अ, जो वेटनरी अपना जो फील्ड है काफ़ी डाइवर्स है, तो इसमें रिसर्च की काफ़ी ज़्यादा पॉसिबिलिटी है। तो रिसर्च इंस्टीट्यूशंस में आप लोग एनिमल रिसर्च साइंटिस्ट बन सकते हैं। साइंटिस्ट की जो, अ, साइंटिस्ट की जो जॉब होती है, तो ये साइंटिस्ट की जॉब लेने के लिए आपको पीएचडी करना होगा, उसके बाद जा कर के आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, साइंटिस्ट बन सकते हैं। तो ये जो बेसिकली फोर्थ जॉब हो गई ए आर एस वाली, और ये सेंट्रल जॉब होती है, मतलब सेंट्रल, अ, बेसिकली सेंट्रल जॉब्स के अंदर आता है ये। और, अ, ए आर एस की जॉब हो गई, ये सारी जॉब हो गई, आर्मी की भी जॉब हो गई। अब कौन सी जॉब बची है? एक होती है फिफ्थ नंबर की job I F S. I F S मतलब इंडियन फॉरेस्ट सर्विसेज, अ, सर्विसेज, तो वहाँ पर भी आप जा सकते हैं, वहाँ पर भी वेटनरी वाले अप्लाई कर सकते हैं। यू पी एस सी के थ्रू वो एग्ज़ाम होता है, तो वहाँ पर भी आप बिल्कुल जॉब ले सकते हैं। वो भी क्लास वन ग्रेड की ऑफिसर की जॉब होती है और वो भी काफ़ी एक लुक्रेटिव ऑप्शन आपके लिए हो सकता है। अगर आप, अ, फॉरेस्ट सर्विसेज में जाते हैं तो आपको एक ऑफिसर लेवल की जॉब वहाँ पर मिलती है। तो ये पांच जॉब जॉब्स है वेटनरी करने के बाद आपको इनमें काफ़ी कम कंपटीशन मिलता है और वहाँ पर आपके चांसेस सिलेक्ट होने के बहुत अच्छे हो जाते हैं। बिकॉज़ किसी और ऑप्शन में अगर आप जाओगे बीएमएस में या फिर नर्सिंग में, कहीं कहीं भी और जाओगे, इवन एमबीबीएस में भी आपको पता है कि आजकल इतने सारे लोग जा रहे हैं कि वहाँ पर अभी कंपटीशन बहुत ज़्यादा हो चुका है। तो ये जो ऑप्शन है वेटनरी का, इसमें आपको पाँच जॉब ऐसी है जिसमें आपको रिलेटिवली कम कंपटीशन मिलेगा। अगर आप थोड़ी अच्छे से पढ़ाई करते हैं तो आपका कहीं ना कहीं तो हो सकता है। तो बिल्कुल ये एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन है आप सभी लोग के लिए। तो ये पाँच जॉब्स जो है बेसिकली मैंने आपको बताई है, पाँच government jobs after veterinary. I hope so कि आपको मेरा चैनल अच्छा लगता होगा, बिकॉज मैं वेटनरी से रिलेटेड काफ़ी सारा कंटेंट बना रहा हूँ। और आई होप सो कि जितने भी वेटनरियंस हैं या फिर जो भी लोग वेटनरी करना चाहते हैं वो लोग इस चैनल को ज्वाइन करें और इसको शेयर करें इन्फॉर्मेशन को अपने साथियों के साथ, जो भी आपके फ्रेंड्स हैं उनके साथ, ताकि उनको भी पता चले कि भाई कौन कौन सी जॉब्स होती है। बिकॉज हमें शुरुआत में पता नहीं लेते हैं तो हमें इतना आइडिया नहीं होता कि हम कहाँ कहाँ जा सकते हैं, हमारी पॉसिबिलिटीज़ क्या क्या है ना। प्राइवेट जॉब्स का भी मैं एक वीडियो बना सकता हूँ कि टॉप फाइव प्राइवेट जॉब्स कौन सी होती है। तो अगर आप चाहेंगे तो मैं वो भी बता दूंगा कि टॉप फाइव प्राइवेट जॉब कौन सी होती है, प्राइवेट में कौन कौन सी कंपनीज में आप जा सकते हैं, कैसे कैसे अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं मैं वो वीडियो बनाऊँ तो आप लोग नीचे कमेंट कर सकते हैं कि sir please make a video on private jobs, तो मैं वो भी आपको प्रोवाइड करा दूंगा। Thank you so much for watching the video.